तो UFC 302 का इवेंट धीरे धीरे पास आते जा रहा है, जिसके अंदर islam makhachev और डस्टिन पोरियर की फाइट होने वाली है। और इस फाइट के क्लोज आते ही दोनों फाइटर्स एक दूसरे से धीरे धीरे Trash-टॉकिंग करना स्टार्ट कर चुके हैं। मेंटल एस्पेक्ट जो इस गेम का होता है, Trash-टॉकिंग, मेंटल वॉरफेयर जो होता है, वो स्टार्ट हो चुका है। और यहीं पर ही islam makhachev का कहना है कि वो इस फाइट के अंदर काफ़ी सारी नई स्पेशल टेक्निक्स लेके आने वाले हैं और एक स्पेशल चीज़ उन्होंने प्लान कर रखी है डस्टिन पोरियर के लिए। और डस्टिन पोरियर ने कहीं ना कहीं islam makhachev की स्ट्राइकिंग का थोड़ा मजाक उड़ाया है अपने इंटरव्यूज़ और INSTAGRAM पोस्ट के ऊपर। सब कुछ इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ जो रायन गार्सिया की कंट्रोवर्सी चल रही थी कि उन्होंने परफॉर्मेंस एनहेंसिंग ड्रग्स यूज़ किए थे डेविन हेनी की फाइट के लिए, उसमें से जो दो ड्रग्स का यहाँ पर नाम लिया जा रहा था उसमें से एक ड्रग के लिए रायन गार्सिया को यहाँ पर क्लियर कर दिया गया है, उनका टेस्ट रिजल्ट यहाँ पर नेगेटिव आया। सारी चीज़ों के बारे में इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले आप सब वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा UFC combat sports का ऐसा ही कंटेंट हिंदी में एंजॉय करने के लिए। भाई islam makhachev versus Dustin Poirier की फाइट होने वाली है UFC 302 इवेंट के अंदर, जो कि जून सेकंड को होने वाला है। और इस इवेंट की काफ़ी ज़्यादा हाइप अभी से ही क्रिएट होने लग गई है। दोनों फाइटर्स यहाँ पर मेंटल वॉरफेयर में ऑलरेडी इंगेज करने लग गए हैं। अब इस फाइट का अगर ओवरऑल पर्सपेक्टिव आप सबको जानना है तो ये बेसिकली एक स्ट्राइकर वर्सेस रेसलर का फाइट है। अब यहाँ पर डस्टिन पोरियर को एक बहुत अच्छा स्ट्राइकर माना जा रहा है और islam makhachev को एक बहुत अच्छा रेसलर माना जाता है UFC के अंदर। अब देखिए चीज़ें यहाँ पर ये चल रही है कि पिछले कुछ टाइम से डस्टिन पोरियर अपनी फाइट्स के अंदर गिलेटीन जो कि एक सबमिशन होता है उसको बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं और एमएमए फैंस यहाँ पर एक पॉसिबिलिटी निकाल रहे हैं कि ऐसा हो सकता है कि डस्टिन पोरियर गिलेटीन यूज़ करके islam makhachev को सबमिट कर सकते हैं। और islam makhachev ने भी कहीं ना कहीं सार्केज्म यूज़ करके ऐसा बोला है कि डस्टिन पोरियर का गिलेटीन बहुत अच्छा है, उससे बहुत ज़्यादा डर लग रहा है, उसके लिए बहुत ज़्यादा ट्रेनिंग कर रहे हैं, ये उन्होंने सार्केज्म में बोला है। बेसिकली एक तरीके से islam makhachev डस्टिन पोरियर की ग्रैपलिंग और सबमिशन गेम को थोड़ा ट्रोल कर रहे हैं, थोड़ा उसको सार्केज्म की तरफ से उसका मजाक उड़वा रहे हैं ताकि डस्टिन पोरियर थोड़ा इंस्टिगेट हो इन सारी चीज़ों के कारण। और इन प्रीवियस टाइम से भी islam makhachev ने डस्टिन पोरियर की ग्रैपलिंग को काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन करा है कि डस्टिन पोरियर के पास ब्राजीलियन जुजित्सु पे ब्लैक बेल्ट है, बट उन पर सबमिशन विक्ट्रीज उतनी ज़्यादा नहीं है, या वो गेम के अंदर फाइट के अंदर अपने जो मूव्स करते हैं वो काफ़ी ज़्यादा बिगनर मूव्स दिखते हैं उनके ग्रैपलिंग के अंदर। ये सारी चीज़ें यहाँ पर इन दोनों फाइटर्स के बीच में चल रही है। अब ये चीज़ यहाँ पर हंड्रेड परसेंट फैक्ट है भाइयों कि islam makhachev एक रेसलर है, वो स्ट्राइकिंग उनकी ज़्यादा बेटर नहीं है डस्टिन पोरियर से, और डस्टिन पोरियर एक स्ट्राइकर है, उनकी रेसलिंग बेटर नहीं है islam makhachev से। ये हंड्रेड परसेंट फैक्ट है। अब दोनों फाइटर्स चाहे कितना भी ज़्यादा क्लेम कर ले, islam makhachev बोले कि हम स्ट्राइकिंग ज़्यादा अच्छी कर सकते हैं, मेरी स्ट्राइकिंग इंप्रूव हो चुकी है, वो डस्टिन पोरियर लेवल की स्ट्राइकिंग नहीं है। और डस्टिन पोरियर जितना भी बोले कि मैं मैट्स के अंदर ग्रैपलिंग ट्रेन कर रहा हूँ, सबमिशन ट्रेन कर रहा हूँ, मैं सबमिट कर सकता हूँ इस्लाम को, ये ऐसा पॉसिबल नहीं हो सकता है, बहुत कम चांसेस है इन सारी चीज़ों के होने के। भाई ये तो रही यहाँ पर डस्टिन पोरियर वर्सेस islam makhachev की Trash-टॉकिंग जो अभी तक चल रही है, मैंने आप सबको सब कुछ बता दिया। आप सब अपना ओपिनियन यहाँ पे बताइएगा कि ये जो Trash-टॉकिंग चल रही है इसका कुछ सही पॉइंट है भी कि नहीं। क्या डस्टिन पोरियर कभी ग्रैपलिंग के अंदर islam makhachev को सबमिट कर सकते हैं या islam makhachev नॉकआउट कर सकते हैं डस्टिन पोरियर की तरफ? क्या कुछ ऐसा मिरेकल हमको UFC 302 में देखने को मिलेगा कि नहीं? नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। भाई बात करते हैं यहाँ पे रायन गार्सिया की कंट्रोवर्सी के बारे में। मैंने कुछ वीडियोस पहले आप सबको बताया था, रायन गार्सिया पे एलिगेशंस लगे थे कि उन्होंने परफॉर्मेंस एनहेंसिंग ड्रग्स लिए थे, उनके जो सैंपल्स फाइट से पहले और फाइट के बाद लिए गए उसमें कुछ पॉजिटिव सब्सटेंसेस निकल के आए। तो उस न्यूज़ के ऊपर यही अपडेट है भाइयों कि यहाँ पर जो रायन गार्सिया का जो सैंपल था उसका एक सैंपल यहाँ पर नेगेटिव आ चुका है। एक ड्रग जो उन्होंने लिया था उसको यहाँ पर क्लियर कर दिया गया कि यहाँ पर रायन गार्सिया के सिस्टम के ऊपर नहीं निकला है। और दूसरा जो ऑस्टरीन ड्रग के बारे में मैंने आप सबको बताया था उसका टेस्ट रिजल्ट बाईस मई को आने वाला है। बाईस मई को वो चीज़ भी क्लियर हो जाएगी कि क्या रायन गार्सिया ने ऑस्टरीन लिया था कि नहीं लिया था। भाई अब आप सबके दिमाग में यही चीज़ ज़रूर आ रही है कि ये न्यूज़ को फिर फैलाई क्यों, जब यहाँ पर रायन गार्सिया पूरी तरीके से क्लियर था नहीं, पूरी तरीके से पॉजिटिव था नहीं, तो यहाँ पर इन सारी चीज़ों को फैलाया क्यों गया। तो यहाँ पर ये रिपोर्टर्स की गलती है, मीडिया की गलती है डेफिनेटली। वो कोई भी चीज़ को ऐसा किसी भी फाइटर को मेलाइन करने के लिए, उसकी इमेज को ख़राब करने के लिए सारी चीज़ें की जाती है। डैन रफेल नाम का जो रिपोर्टर था उसने इस न्यूज़ को फर्स्ट टाइम पब्लिश करा था। वो जो सबसे इंपॉर्टेंट टेस्ट होते हैं सैंपल्स के, वो जब तक अभी उसके रिपोर्ट्स आई नहीं थी तो इन सारी चीज़ों को यहाँ पर पब्लिक करने का कोई भी मतलब था नहीं। फालतू में रायन गार्सिया की यहाँ पर इमेज को हैम्पर किया गया है। और बाईस मई को जो ऑस्टरीन का जो टेस्ट आने वाला है उसमें भी अगर रायन गार्सिया नेगेटिव आते हैं तो हंड्रेड परसेंट ये फिर एक पूरी तरीके से प्लॉय दिया गया था रायन गार्सिया की इमेज को ख़राब करने के लिए, जो कि बहुत ही ज़्यादा बुरी चीज़ है। बॉक्सिंग एज अ स्पोर्ट को काफ़ी ज़्यादा बैड लाइट में डालती है, क्योंकि भाई ये सारी चीज़ों के कारण जो अपकमिंग बॉक्सर्स होते हैं उनको काफ़ी ज़्यादा डिमोटिवेशन फेस करना पड़ता है। और ऐसा हमने कई बार देखा है कि जब भी फाइटर्स अपना जीरो लूज़ करते हैं, मैं ऐसा ब्लेम नहीं कर रहा कि डेविन हेनी की कैंप की तरफ से कुछ किया गया है नहीं किया गया, बट फाइटर्स जब भी जीरो लूज़ करते हैं तो उनको इसको एक्सेप्ट करना सीखना चाहिए, ताकि सामने वाले फाइटर की विन को डिक्रेडिट करना चाहिए। बाकी इस बारे में भाई हम पूरी तरीके से एक डिटेल वीडियो मई बाईस को लेके आएंगे, जब यहाँ पर फाइनल टेस्ट रिजल्ट भी यहाँ पर रायन गार्सिया का निकल के आ जाएगा। अगर उसमें पॉजिटिव आया तब तो ठीक है, वरना अगर नेगेटिव आया तो ये एक बहुत सीरियस कंसर्न है जो कि बॉक्सिंग के अंदर यहाँ पर किया गया और एक काइंड ऑफ बहुत ही अननेसेसरी कंट्रोवर्सी थी रायन गार्सिया की इमेज को यहाँ पर खराब करने के लिए पब्लिक के अंदर। भाई इस बारे में कोई भी अपडेट आप सबके पास होगा, आप सब अपना ओपिनियन मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर दे सकते हैं। वीडियो पसंद आया होगा तो इसको लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलता हूँ आप सबको नेक्स्ट वीडियो में अगले अपडेट के साथ। Bye bye.